नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब करें Baaten Sahitya ki चैनल को और प्रेस करें इस आइकन को ताकि आप देख सकते हैं हमारी वीडियोस सबसे पहले।
दोस्तों नमस्कार। आज हम बात करेंगे न्याय की। आपके कोर्स में प्रमुख अवधारणाएँ दी हुई है, जिनमें न्याय, शक्ति, सत्ता, वैधता, धर्म, स्वतंत्रता एवं समानता, ये कई चीज़ें दी हुई है। इनमें से आज हम सबसे पहले बात कर रहे हैं न्याय की। दोस्तों न्याय की आगे चर्चा की जाए उससे पहले हम न्याय शब्द के बारे में बात करते हैं। न्याय जैसा कि जस्टिस शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है और जस्टिस शब्द जो है वो लैटिन भाषा के जस्टिया शब्द से इसका निर्माण हुआ है और इसका अर्थ होता है जोड़ना या बांधना। यानी न्याय से अभिप्राय किसी समाज द्वारा स्वीकृत नियमों का उस समाज के सदस्यों द्वारा पालन करना, यही न्याय है। न्याय स्वयं में एक मूल्य है जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के मूल्यों का संश्लेषण करता है। दोस्तों, जब हम न्याय की अवधारणा की बात करते हैं तो न्याय की अवधारणा में न्याय की जो संकल्पना है वो प्राचीन काल से ही राजनीतिक चिंतन का महत्वपूर्ण विषय रही है। पश्चिमी परंपरा के अंतर्गत न्याय के स्वरूप की व्याख्या करने के लिए मुख्यतः न्यायपरायण व्यक्ति अर्थात सदचरित्र मनुष्य के गुणों पर विचार किया जाता था। सदचरित्र मतलब अच्छे गुणों वाला व्यक्ति। इसमें उन सद्गुणों की तलाश की जाती थी जो व्यक्ति को न्याय की ओर प्रवृत्त करते थे, यानी उस ओर ले जाते थे। अगर हम भारतीय धर्म की बात करें तो भारतीय धर्म या भारतीय समाज जो है वह न्याय धर्म के साथ जुड़ा था। धर्म या न्यायोचित सामाजिक व्यवस्था को कायम रखने के लिए राजा का यह प्राथमिक कर्तव्य माना जाता था कि वह धर्म को कायम रखे। तो भारतीय परंपरा मनुष्य के धर्म को प्रमुखता देती है और ये दोनों ही मान्यता, सदचरित मनुष्य और धर्म, प्रत्येक मनुष्य के कर्तव्य पालन के बारे में बात करती है। प्रत्येक मनुष्य अपना निर्दिष्ट कार्य करे और दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करे, यही न्याय है। देखिए दोस्तों, ये न्याय की यहाँ से एक परिभाषा निकलकर सामने आती है कि प्रत्येक मनुष्य अपना निर्दिष्ट कार्य करे और दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करे, यही न्याय है। यानी न्याय की इस परिभाषा के आधार पर हम देख सकते हैं कि न्याय अपने कार्यों को करना है, ना कि दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप करना।
दोस्तों, अगर थोड़ा और हम आगे चले तो न्याय की जो व्याख्या है वह अलग-अलग विचारकों ने अपने-अपने ढंग से की है। पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन में न्याय के अर्थ को स्पष्ट करने का सर्वप्रथम जो प्रयास किया था वह यूनानी दार्शनिक एवं राजनीतिक विचारक प्लेटो ने किया था। और प्लेटो के बाद अरस्तु, रॉल्स, कई अन्य हुए जिन्होंने इसके बारे में बात की। प्लेटो का यहाँ पर नाम आया तो दोस्तों प्लेटो के बारे में कुछ हम बात कर लेते हैं यहाँ पर। देखिए, प्लेटो जो है वह अपने जीवन में प्लेटो ने काफ़ी नाजुक दौर देखा। उसने अपनी आँखों से एथेंस को स्पार्टा के सामने घुटने टेकते हुए देखे। उसने अपने गुरु और यूँ कहें कि अपने प्रिय गुरु, जो कि जिनको उन्होंने अपना गुरु स्वयं माना, ना कि उन्होंने प्लेटो को शिष्य बनाया था, तो अपने प्रिय गुरु जिन्हें सुकरात के नाम से जाना जाता है, उनको विष का प्याला पीते हुए देखा। इस प्रकार उन्होंने कई बुराइयां एथेंस में देखी, तो इन बुराइयों को दूर करने का इन्होंने निश्चय किया और उसे एक समाधान भी मिला। उसने एक ऐसे राजा की कल्पना की जिसके द्वारा जो बुद्धिमान व्यक्ति है वह बुद्धिमान व्यक्ति ही शासन का कार्य करे। इसकी आगे की हम चर्चा जब करेंगे तो हम देखेंगे कि इसने बुद्धिमान राजा को अपने न्याय के आधार में जगह दी है। अगर हम प्लेटो की थोड़ी और बात करें तो प्लेटो ने लगभग 36 रचनाएं अपने जीवन में लिखी। कई किताब में दोस्तों ये 38 भी दिया हुआ मिलेगा आपको। इनमें से जो प्रमाणिक ग्रंथ हैं वह मात्र 28 हमें प्राप्त होते हैं। ओनली 28 जो है वह प्रमाणिक ग्रंथों के रूप में हमें प्राप्त होते हैं। और इनके कुछ महत्वपूर्ण जो पुस्तकें हैं उन पुस्तकों के अंदर अपोलॉजी इनकी पुस्तक है, Crito, Euthyphro, Gorgias, Meno, Protagoras, Symposium, Phaedo, Republic, Sophist, Statesman, Laws, इस तरह की कई रचनाएं हैं जिन रचनाओं में प्लेटो ने अपने आदर्शों को, अपने मूल्यों को, अपनी भावनाओं को रखा है। दोस्तों, प्लेटो के बारे में आगे हम चर्चा करेंगे जब प्लेटो का अध्याय आएगा। तो प्लेटो के न्याय के बारे में क्या इसकी धारणा है उसके बारे में हम अब बात करते हैं। तो प्लेटो ने अपने दर्शन में न्याय संप्रत्य को मनुष्य का आत्मीय गुण माना है, यानी उसके अनुसार मानव के अंदर जो आत्मीय गुण है निहित है वो उसकी न्याय है, वही उसका न्याय है। उनके अनुसार यह वह सद्गुण है जिससे प्रेरित होकर मनुष्य सबकी भलाई में अपना भला ढूंढता है। प्लेटो से लेकर अब तक के सभी चिंतकों ने न्याय को महत्वपूर्ण राजनीतिक एवं नैतिक प्रत्यय माना है। एक तरफ जब हम न्याय की बात करते हैं तो व्यक्ति का जो निजी चारित्रिक सद्गुण है, वही दूसरी तरफ हम न्याय को राजनीतिक समाज का वांछनीय गुण मानते हैं। न्याय नैतिक, सामाजिक एवं राजनीतिक निर्णय को प्रभावित करने वाला तत्व है। मध्यकाल में भी कई विचारक हुए, जिनमें आगस्टनाई हुए, एक्विनास हुए, इन्होंने भी न्याय की अपनी व्याख्या की। आधुनिक चिंतन के प्रारंभिक चरण में Hobbes, Hume, Karl Marx, Kant और मिल, इन्होंने न्याय की बारे में बात की और समकालीन विचारकों में जॉन रोल्स आदि ने न्याय के स्वरूप की बात की। सबसे हम पहले हम बात करते हैं प्लेटो के न्याय संबंधी विचारों की। तो प्लेटो के जब हम न्याय संबंधी विचारों की बात करते हैं तो प्लेटो ने जो महत्वपूर्ण बात कही वो ये कही कि प्लेटो कहता है प्रत्येक व्यक्ति को अपना निर्दिष्ट कार्य करना एवं दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। अर्थात प्लेटो कहता है कि जो व्यक्ति स्वयं कार्य करता है वह जो कार्य अपने अनुसार करेगा, उसे जो कार्य मिला हुआ है, उसे जो कार्य दिया गया है, उसी कार्य को करे, ना कि किसी अन्य व्यक्ति के कार्यों में वह हस्तक्षेप करे। प्लेटो ने यह अपनी पुस्तक रिपब्लिक के अंदर न्याय के बारे में बात की है। प्लेटो के बारे में इबेस्टीन लिखते हैं कि न्याय के विचार विमर्श में प्लेटो के राजनीतिक दर्शन के सभी तत्व निहित है। In the decision of justice all elements of Plato's political philosophy are content. ये एबस्टीन के द्वारा लिखी गई बात है जो प्लेटो के विचारों को और मजबूत करती है। दोस्तों, प्लेटो न्याय के दो रूप मानता है, जिसमें से व्यक्तिगत और दूसरा सामाजिक है। सामाजिक यानी वह उसे राज्य से संबंधित भी मानता है। तो प्लेटो के अनुसार, प्लेटो के देखिए, अगर हम दर्शन की बात करते हैं प्लेटो के, तो प्लेटो ने द्वंद्वात्मक, विश्लेषणात्मक, सौदेश्यात्मक, निगमनात्मक, सादृश्यात्मक आदि कई बातों का उसने कार्य किया। न्याय देने का, न्याय के संबंध में सिद्धांत देने का ये प्लेटो का एक महत्वपूर्ण यहाँ पर पार्ट है इन सभी सिद्धांतों में से। जब हम प्लेटो के न्याय की बात करते हैं तो हमने अभी बात की कि प्लेटो न्याय के दो रूप मानता है, यह है व्यक्तिगत और सामाजिक। तो व्यक्तिगत प्लेटो की मान्यता थी कि मानवीय आत्मा में तीन तत्व पाए जाते हैं। ये तीन तत्व तृष्णा, जिसे वासना भी कहते हैं, शौर्य, साहस और बुद्धि या ज्ञान। तो इन तीनों ही गुणों की जो मात्रा है, तीनों तत्वों की जो मात्रा है, वो जब उचित अनुपात में मानव के मस्तिष्क में विद्यमान होती है तभी व्यक्ति न्याय का पालन कर सकता है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें कि इंद्रिय तृष्णा, शौर्य तथा बुद्धि का उचित समन्वय और सामंजस्य व्यक्ति में जीवन में न्याय की सृष्टि करता है। जब जब इनका संतुलन बिगड़ जाता है तो व्यक्ति में या तो धर्मांधता की बलवती हो जाती है या कामांधता का विकास हो जाता है। तो इन तीनों ही तत्वों की मात्रा के अनुसार वह राय या कामांधता का विकास हो जाता है। तो इन तीनों ही तत्वों की मात्रा के अनुसार वह राज्य और समाज में तीन वर्ग स्थापित करने की बात करता है। वह कहता है कि पहला जो वर्ग है वह शासक या अभिभावक वर्ग होता है, जिसमें बुद्धि का अंश सर्वाधिक पाया जाता है। यानी जब व्यक्ति की वह बात करता है, न्याय की वह बात करता है, तो न्याय के बारे में बात करते हुए कहता है कि जिस व्यक्ति के अंदर सबसे अधिक बुद्धि होगी वह ही शासक होगा, यानी राज्य पर शासन करेगा, और उसे ही यह दार्शनिक राजा कहता है, क्योंकि इसका जो संबंध है वो आत्मा के विवेक या बुद्धि तत्व से है। और जब शासक का विवेक विशेष रूप से जो है वो इस बात में निहित रहता है कि वह बुद्धिमान है तथा अपने शासितों से प्रेम करता है, वह अपने राज्य के लोगों का कल्याण अपना कल्याण तथा उनका अहित अपना अहित समझता है। वह विवेक और प्रजा प्रेम की भावना से राज्य की एकता को बनाए रखता है। तो विवेक जो है, बुद्धि जो है, वह शासक या अभिभावक वर्ग के अंदर सर्वाधिक पाई जाती है। दूसरा वर्ग उसने सैनिक वर्ग या रक्षक वर्ग बताया, जिसमें शौर्य और साहस तत्व की अपेक्षाकृत अधिक मात्रा पाई जाती है। सैनिक वर्ग यानी जो राज्य की रक्षा करेगा, जो रक्षक होता है, क्योंकि रक्षा करने वाले व्यक्तित्व को सैनिक वर्ग में माना और उसे शौर्य की परिपूर्ति से पूर्ण माना, क्योंकि राज्य की रक्षा के लिए सूरवीर रक्षकों की आवश्यकता होती है।
विशेषीकरण का नियम भी ये कहता है कि योद्धाओं का एक विशेष वर्ग राज्य के लिए होना चाहिए, जो कि अपने राज्य की रक्षा करे और प्रदेश का विस्तार करे, क्योंकि राज्य की जो सत्ता होती है वो भी इन्हीं पर निर्भर करती है। इसी के आधार पर तीसरा वर्ग जो बनाया वह उत्पादक या सहारा वर्ग के बारे में इसने बात की, जिसमें इंद्रिय तृष्णा व इच्छा तत्व की अधिकता पाई जाती है। दोस्तों, आर्थिक तत्व की जब हम बात करते हैं तो आर्थिक तत्व का अभिप्राय यह है कि मनुष्य भोजन, वस्त्र, निवास आदि की आवश्यकताएं जब व्यक्तियों के सहयोग से पूरी नहीं होती है तो इन्हें पूरा करने के लिए समाज में अन्न उत्पन्न करने वाले किसानों, मकान बनाने वाले कारीगरों, कपड़ा बनाने वाले जुलाहों, जूता बनाने वाले मोची आदि कई ऐसी श्रेणियां हैं जिन श्रेणियों के आधार पर इनके कार्य पूर्ण होते हैं। तो ये जो वर्ग है ये उत्पादक वर्ग के अंतर्गत आता है, जो सभी प्राणियों के कार्यों को पूर्ण करने का कार्य करता है। तो सभी मनुष्यों में तीनों तत्वों की न्यूनाधिक मात्रा पाई जाती है, या तो ये मात्रा अधिक होती है या ये मात्रा कम होती है। जब ये तीनों ही मात्राएं किसी मनुष्य में होती है तो इन मात्राओं के आधार पर ही प्लेटो ने राज्य में तीन वर्गों की ये सत्ता मानी है, जिनकी हमने बात की थी। तृष्णा या वासना तत्व की पूर्ति करने वाले उत्पादक या कृषक वर्ग होते हैं। शौर्य या साहस गुण के प्रतिनिधि सैनिक या संरक्षक होते हैं तथा बुद्धि या विवेक के गुण का प्रतिनिधित्व करने वाले संरक्षक होते हैं। तो समाज के अंदर ये जो त्रिवर्गीय विभाजन है, यह त्रिवर्गीय विभाजन ही इसे न्याय के सिद्धांत को, प्लेटो के न्याय के सिद्धांत को बलवती करता है। लेकिन जिस तत्व की मात्रा अंश प्रधान के रूप में पाई जाती है वह उसके सद्गुणों को प्रवृत्त करता है, ऐसा प्लेटो कहता है। प्लेटो न्याय को आत्मा का मानवीय सद्गुण मानता है। प्लेटो के अनुसार आत्मा में निहित न्याय का विचार वास्तव में राज्य में निहित न्याय का ही सादृश्य है, क्योंकि आत्मा के अनुसार ही जो वह आत्मा व्यक्ति की कहेगी वह उसके अनुसार कार्य करता है। जिस प्रकार व्यक्ति की आत्मा में विद्यमान न्याय व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों का परस्पर संतुलित करता है, उसी भांति राज्य में व्याप्त न्याय समाज के तीनों वर्गों में सामंजस्य स्थापित करता है। तो जब तीनों वर्गों में सामंजस्य स्थापित होगा तो सामंजस्य स्थापित होने के बाद ही राज्य की या समाज की आगे बढ़ने की संभावनाएं बलवती हो जाती है।
दोस्तों, जिस प्रकार व्यक्ति की आत्मा में विद्यमान न्याय व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों को संतुलित करता है, उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति को वही कार्य करना चाहिए जिसके लिए वह प्राकृतिक रूप से सर्वाधिक समर्थ व उपयुक्त होता है। यानी दोस्तों, कभी भी ऐसा कार्य ना करें जो कि किसी व्यक्ति के करने लायक नहीं हो, फिर भी वह उस कार्य को कर रहा है। तो जब ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है तो वह हमेशा असफल होता है। तो प्लेटो के न्याय के सिद्धांत भी यही कहते हैं कि जो व्यक्ति जिस कार्य को कर सकता है वह उसी कार्य को करे। और ऐसा वर्तमान समय में भी दोस्तों ज़रूरी है कि जो व्यक्ति जिस कार्य को कर सकता है वह उसी कार्य को करे। और कहा भी गया है कि जिसका कार्य उसी को साजे और करे तो डंका बाजे, यानी व्यक्ति वही कार्य करे जिसके लिए वह प्राकृतिक रूप से सर्वाधिक समर्थ व उपयुक्त है। इसी तरह राज्य के तीनों वर्गों को भी अपने अपने निर्दिष्ट कार्य क्षेत्र की परिधि में ही कार्य करना चाहिए। दूसरों के कार्यों में अनावश्यक हस्तक्षेप को प्लेटो व्यक्ति व राज्य दोनों के लिए अनिष्टकारी मानता है, क्योंकि अगर युद्ध की संभावना या अन्य कोई स्थिति उत्पन्न होती है, राज्य की भी हम देखें, राज्य की परिसीमा अगर बढ़ाने की बात की जाती है तो जब राज्य की परिसीमा बढ़ाने के लिए कोई व्यक्ति कार्य करता है, कोई राजा कार्य करता है, तो दूसरे राज्य का राजा उसे रोकने के लिए युद्ध करेगा ही। इसीलिए ऐसी स्थितियाँ कई बार उत्पन्न होती है तो दूसरों के कार्यों में अनावश्यक हस्तक्षेप ना करें। इन तत्वों की उपस्थिति के अनुपात अनुपात में ही प्रत्येक व्यक्ति को अपनी योग्यता व क्षमता के अनुरूप आचरण करना चाहिए और दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। इस प्रवृत्ति को प्लेटो न्याय की संज्ञा देते हैं और प्लेटो अपने न्याय के सिद्धांत को एक नैतिक सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित करते हैं, न कि कानूनी सिद्धांत के रूप में। तो दोस्तों, यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है कि प्लेटो अपने न्याय के सिद्धांत को किसके रूप में प्रदर्शित करते हैं, तो वह अपने न्याय के सिद्धांत को नैतिक सिद्धांत के रूप में प्रदर्शित करते हैं, कानूनी सिद्धांत के रूप में नहीं। दोस्तों, जितनी भी हमने बातें पढ़ी उन सब बातों से निकलकर एक प्लेटो की हम इस न्याय सिद्धांत की कुछ विशेषताओं को यहाँ पर रख सकते हैं। देखिए, प्लेटो के न्याय के सिद्धांत की अगर हम विशेषताओं की बात करते हैं तो प्लेटो के न्याय के सिद्धांत की पहली विशेषता हम कह सकते हैं कि यहाँ पे तीन गुणों का समावेश किया गया है। जो गुण हमने पढ़े थे उन तीन गुणों का समावेश किया गया है, यानी बुद्धि, शौर्य और तीसरा जो गुण इन्होंने बताया वह बताया तृष्णा। तो इस प्रकार तीन गुणों की इन्होंने बात की। दूसरा हम बात कर सकते हैं कि इन्होंने न्याय को नैतिक सिद्धांत बताया है, यानी इनकी दूसरी विशेषता हमने जितनी बात पढ़ी उससे ये निकलकर सामने आती है कि जो इनका सिद्धांत है वो नैतिक सिद्धांत है। नैतिक सिद्धांत की ये बात करते हैं। तीसरी विशेषता हम इनकी यहाँ देख सकते हैं कि इन्होंने न्याय जीवन का एक आंतरिक तत्व और संतुलनकारी धारणा के बारे में बात की है। चौथी विशेषता हम कह सकते हैं कि इन्होंने कार्य विशिष्टता का सिद्धांत दिया है, यानी कार्य विशिष्ट, जिस कार्य के अंदर जिसकी विशिष्टि है, जो जिस कार्य को कर सकता है वह उस कार्य को करे। फिर इन्होंने अगली विशेषता बताई है कि कोई व्यक्ति किसी अन्य के कार्यों में हस्तक्षेप ना करे, यानी अहस्तक्षेप की बात कहते हैं ये, तो हस्तक्षेप नहीं करने की बात इन्होंने की है। इसी तरह से इनकी अगली विशेषता हम कह सकते हैं कि यह अति व्यक्तिवाद का विरोध करते हैं और सावयव एकता के सिद्धांत पर ये बल देते हैं। इसके आधार पर इन्होंने अपने सिद्धांत के बारे में बात की। तो दोस्तों, कुल मिलाकर हम कहें तो जो प्लेटो थे, प्लेटो ने न्याय के बारे में बात की और न्याय को ना केवल एक स्वयं में मूल्य के रूप में माना, बल्कि इनको स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के मूल्यों के संश्लेषण के सहयोग में भी इनको एक रूप में माना है। क्योंकि न्याय केवल हम न्याय को एकल न्याय के बारे में बात हम नहीं कर सकते, हम न्याय की सामाजिक न्याय की हम बात करते हैं और जब हम सामाजिक न्याय के बारे में बात करते हैं तो उसमें वैधानिकता, राजनीतिकता, आर्थिकता तीनों ही तरह के न्याय शामिल होते हैं। तो सामाजिक न्याय ऐसी व्यवस्था या नीति जिसमें समाज के मूल्यवान संसाधनों और सुख के स्रोतों को धनवान वर्गों के हाथों में केंद्रित नहीं होने दिया जाता, बल्कि ऐसे उपाय किए जाते हैं जिसमें निर्धन और निर्बल वर्गों को भी अपनी अपनी योग्यता, परिश्रम, आवश्यकता के अनुरूप उचित और सम्मानजनक हिस्सा मिले। क्योंकि प्राचीन भारतीय समाज में न्याय धर्म के साथ जुड़ा हुआ था और धर्म हमेशा यही कहता है कि न्यायोचित सामाजिक व्यवस्था स्थापित हो। तो इस प्रकार प्लेटो ने रिपब्लिक में न्याय की नैतिक संकल्पना को प्रस्तुत किया है और उसके अनुसार न्याय का उद्देश्य सामाजिक सहयोग, सामंजस्य है। उसने न्याय की स्थापना के उद्देश्य से नागरिकों के कर्तव्यों पर बल दिया है। तो दोस्तों, इस प्रकार आज के लिए इतना ही। प्लेटो का न्याय यहीं पे हम समाप्त करते हैं आज। अगली कड़ी के अंदर हम न्याय की नेक्स्ट संकल्पनाओं को के विषय में चर्चा करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।